आगरा ताज नगरी आगरा के परिवार की वीडियो सोसल मीडिया पर इन दिनों खुब वारल हो रही है मामला ताज नगरी आगरा के थाना सागन छेतर के खेरिया मोड का है खेरिया मोड की रहने वाली राधा नाम की एक यूती गायल अवस्ता में राजस्तान के मनिया में मिली थी जिसे राजस्तान पुलिश ने जिला स्पताल में एडमिट कराया और उपचार के लिए आगरा भिज दिया गायल यूती की हालत अभी भी नाजूक है जो कुछ भी बोल नहीं पा रही है मुपर आक्सिजन का मास्क और अचे तवस्ता में यूती मौत और जिन्दगी से जूज रही है पर जोनों का आरोफ है कि पडोश के रहने वाले दुसरे समुदाय के चार लड़कों न यूती के साथ गैंगरेप की घटना को अंजाम दिया है और पुलिश ने मामला दर्ज नहीं किया हलाकि इस मामले में पुलिश ने अपरण का मुगदमा दर्ज कर एक आरोपी को जेल भेज दिया है गैंग्रेप का मुगदमा दर्च कराने वाले आरूपियों को जिल भिजवाने और प्यूरिता को न्याय दिलाने के लिए परिवारी जनों की वीडियो सोशल मीडिया पर वारल हो रही है फेस्बूक, ट्विटर, वाट्शेप के जरिये परिवार के लोग फूलिस प्रसाथन पर उगली उठाते हुए उत्तर प्रदेश के मुखे मंतरी और आला अफसरों ने न्याय के गुहार लगा रहे है वीडियो में आप साब देख सकते हैं कि प्यूरित का बुवा का लड़का राजबिर एस एसपी के कर्याले के सामने गुड़गड़ा कर कैसे न्याय की गुहार लगा रहा है वीडियो वारल होने के बाद कई राजियो में यह वीडियो ट्रोल हो रही है देली और मद्य प्रदियो में वीडियो पहुंची है जिसमें लोगों का जन समर्थन मिल रहा है और अब प्यूरिता को न्याय दिलाने के लिए आगरा सहित अन्य राजि के लोग भी समर्थन दे रहे हैं क्या करे अब पर दोक्तर न बताया हुआ कि लड़की के साथ मोबबद हो गई फुद मार दे अपनी बच्ची को क्या करें कई है नया आए